मस्ती एमएस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। हम लोग जो लूसेंट ऑप्शनल का नवा टॉपिक सेकंड नवे टॉपिक के अंतर्गत पूर्व मध्यकाल 650 ईस्वी से 1206 ईस्वी तक और सेकेंड टॉपिक में दक्षिण भारत चोल साम्राज्य व अन्य के बारे में पढ़ रहे थे, जिसके 40 क्वेश्चन हो गए थे। और दक्षिण भारत के किरण बुक से कुछ पल्लव वंश और बादामी या वातापी के चालुक्य और वेंगी यानी आंध्र प्रदेश के पूर्व चालुक्य, इनके बारे में डिटेल में पढ़ चुके थे। आज इसमें 80 तक 41 से 80 तक क्वेश्चन होंगे और कल्याणी के चालुक्य होंगे और देवगिर के यादव, मदुरै के पांड, द्वार समुद्र के होयसल वंश और कदम्ब राजवंश और गंग वंश, इन बारे, इनके बारे में बताया जाएगा। तो इकतालीसवां क्वेश्चन है, महाभारत पर भारत वेड़वा नामक नाम से तमिल में किसने अनुवाद किया? महाभारत का तमिल भाषा में अनुवाद किया गया और महाभारत का जो तमिल भाषा में अनुवाद है उसका नाम लिखा गया भारत वेड़वा। तो भारत वेड़वा के रचनाकार कौन है जिन्होंने अनुवाद किया? तो अनुवादित करने वाले हैं पेरुंदेवनार, पेरुंदेवनार, पेरुंदेवनार। ये महाभारत को जिसने तमिल भाषा में भारत वेड़वा के नाम से अनुवादित किया तो वो है पेरुंदेवनार। अब देखते हैं कल्याणी के चालुक्य। कल्याणी के चालुक्य वंश का संस्थापक तैलप द्वितीय था। तैलप द्वितीय ने 973 से नौ सौ सत्तानवे तक शासन किया था, तिहत्तर से सत्तानवे तक। तैलप द्वितीय ने अश्वमल और भूनयकमल की उपाधि धारण की। अश्वमल और भूनयकमल ने की उपाधि धारण की। मेरुतुंग कृत प्रबंध चिंतामणि से ज्ञात होता है कि तैलप द्वितीय ने मुंज के ऊपर छह बार आक्रमण किया, किंतु प्रत्येक बार पराजित हुआ। मेरुतुंग जो विद्वान थे उन्होंने जो लिखा है चिंतामणि, तो मेरुतुंग की जो चिंतामणि है इससे ज्ञात होता है कि तैलप द्वितीय ने मुंज के ऊपर छह बार आक्रमण किया, मुंज के ऊपर, लेकिन हर बार पराजित ही हुआ। तैलप द्वितीय जिसने शासन नौ सौ तिहत्तर से नौ सौ सत्तानवे तक किया कल्याणी में। अगला लिखा है सोमेश्वर प्रथम यानी एक हज़ार तैंतालीस ईस्वी में शासक बना। सोमेश्वर प्रथम जो है एक हज़ार तैंतालीस ईस्वी में शासक बना और उसने अपनी राजधानी मान्य खेत से कल्याणी में स्थानांतरित किया। पहले मान्य खेत थी लेकिन अब सोमेश्वर प्रथम ने कल्याणी राजधानी स्थानांतरित किया। चोलों में पराजित होने के कारण सोमेश्वर प्रथम ने चोलों से पराजित होने के कारण जो ये सोमेश्वर प्रथम चालुक्य था तो चोलों से पराजित हुआ, इसी कारण करुवत्ती के पास तुंगभद्रा नदी में डूबकर आत्महत्या कर ली। पराजित होने पर करुवत्ती के पास तुंगभद्रा नदी में डूबकर आत्महत्या कर ली। कल्याणी के चालुक्य वंश का महानतम शासक विक्रमादित्य षष्ठ था। विक्रमादित्य कल्याणी के चालुक्य वंश का महानतम शासक विक्रमादित्य षष्ठ था, जिसका शासनकाल एक हज़ार छिहत्तर से ग्यारह सौ छब्बीस ईस्वी तक रहा। एक हज़ार छिहत्तर से ग्यारह सौ छब्बीस ईस्वी तक रहा। विक्रमांक देवचरित के लेखक विल्हड़ थे। विक्रमांक विक्रमांक देवचरित के लेखक विल्हड़ थे। विल्हड़ और मिताछरा के लेखक, विल्हड़ और मिताछरा के जो लेखक हैं, मिताछरा के लेखक विज्ञानेश्वर विक्रमादित्य षष्ठ के दरबार में रहते थे। बिल्लड़ जिन्होंने विक्रमा विक्रमांक देवचरित लिखी और मिताछरा के लेखक जो विज्ञानेश्वर हैं, उन्होंने विक्रमादित्य षष्ठ के दरबार में रहते थे। चालुक्य विक्रम संवत विक्रमादित्य षष्ठ ने एक हज़ार छिहत्तर ईस्वी में प्रारंभ किया। एक हज़ार छिहत्तर में जब शासन करने बैठा, तभी से इसने चालुक्य विक्रम संवत प्रारंभ किया और ग्यारह सौ छब्बीस तक इसने शासन किया था। नेक्स्ट पॉइंट है मान सोलाम, मान सोलास और अभिलाषितार्थ चिंतामणि। मान सोलास और अभिलाषितार्थ चिंतामणि की रचना सोमेश्वर द्वितीय ने की थी। अभिलाषितार्थ चिंतामणि की रचना सोमेश्वर द्वितीय ने की थी। चालुक्यों का पारिवारिक चिन्ह वारा था। चालुक्यों का पारिवारिक चिन्ह वारा वाराह था। विक्रमादित्य षष्ठ के बाद सोमेश्वर द्वितीय तृतीय, विक्रमादित्य षष्ठ के बाद सोमेश्वर तृतीय जिसने 1126 से 1138 तक शासन किया, वह स्वयं बड़ा विद्वान था। सोमेश्वर तृतीय ने भूलो, भूलोक मल्ल तथा त्रिभुवन मल्ल जैसी उपाधियाँ धारण की। भूलोक मल्ल तथा त्रिभुवन मल्ल जैसी उपाधियाँ धारण की। इस वंश का अंतिम शासक तैलप तृतीय का पुत्र सोमेश चतुर्थ था। इस वंश का अंतिम शासक तैलप तृतीय का पुत्र सोमेश्वर चतुर्थ था। चोल वंश, अगला है चोल वंश। देखो चोल वंश सारणी दी गई है। चोल वंश की पहला राजा विजयालय था, दूसरा आदित्य प्रथम था, तीसरा परांतक प्रथम था और परांतक प्रथम के तीन पुत्र संतानें हुई, राजादित्य प्रथम, गंडारिदित्य और आरिंजय। फिर उसके बाद गंडारिदित्य की एक संतान हुई मधुरांतक उत्तम और आरिंजय की एक संतान हुई परांतक द्वितीय।
परांतक द्वितीय। फिर उसके बाद परांतक द्वितीय के बाद में उसकी दो संतानें हुई, आदित्य द्वितीय या कारिकाल द्वितीय, एक ही नाम है। परांतक द्वितीय की दो संतानें हुई, आदित्य द्वितीय या कारिकाल द्वितीय, और दूसरी हुई राजा राम प्रथम। क्या हुई? राज्य राम प्रथम। तो ये तो परांतक द्वितीय की संतानें थी। इसके बाद राज राम प्रथम की दो संतानें हुई, राजेंद्र प्रथम और पुत्री कुंद्रव्या, जो पूर्वी चालुक्य राजा विमलादित्य से विवाह इसका हुआ। तो जो पुत्री कुंद्रव्या थी, राजराम प्रथम की पुत्री थी, राजेंद्र प्रथम की बहन थी, तो उसके चार पुत्र हुए, ये चार संतानें हुई। कौन कौन? एक तो पुत्री कुंद्रव्या की भी पुत्री हुई जिसका नाम था अमंग देवी, जो पूर्वी चालुक्य महाराज प्रथम से ब्याही विवाह हुआ। पुत्री कुंद्रव्या जो पूर्वी चालुक्य राजा विमलादित्य से विवाह हुआ था, तो पुत्री कुंद्रव्या और विमलादित्य की चार संतानें हुई। एक पुत्री हुई अमंग देवी, जो पूर्वी चालुक्य राजराज राजराज प्रथम से ब्याह हुआ। दूसरा पुत्र हुआ राजधिराज प्रथम, तीसरा राजेंद्र देव द्वितीय, चौथा वीर राजेंद्र। फिर इसमें जो पुत्री थी अमंग देवी, इसका एक पुत्र हुआ राजेंद्र तृतीय। क्या नाम हुआ? राजेंद्र तृतीय या कुलोतुंग चाले प्रथम। और जो तीसरा पुत्र था राजधिराज प्रथम के बाद जो राजेंद्र देव द्वितीय था, इसके भी दो पुत्र हुए, राजमहेंद्र और इसकी पुत्री हुई, दो संतानें हुई राजमहेंद्र और दूसरी पुत्री हुई मधुरांतकी या चालुक्य राजेंद्र तृतीय। और चौथा जो पितृ पुत्र था वीर राजेंद्र, तो वीर राजेंद्र के दो संतानें हुई, एक अधिराजेंद्र और पुत्री हुई कल्याण के विक्रमादित्य षष्ठ से जो ब्याही गई। ये जो था चोल वंश था। अब इधर जो अमंग देवी का पुत्र था राजेंद्र तृतीय, तो राजेंद्र तृतीय के चार संतानें हुई। एक तो राजराज वेंगी का राजप्रतिनिधि जो हुआ वो, दूसरा मुमद्द चाल वेंगी का राजप्रतिनिधि, और तीसरा वीर चोल चोल वेंगी का राजप्रतिनिधि, और चौथा विक्रम चोल। फिर विक्रम चोल का पुत्र हुआ कुलोतिंग चोल द्वितीय, कुलोतुंग चोल द्वितीय का पुत्र हुआ राजराज द्वितीय, और फिर राजराज द्वितीय का पुत्र हुआ चचेरा भाई बैठा राजधिराज द्वितीय, राजधिराज के बाद उत्तराधिकारी कुलोतुंग तृतीय, और लास्ट में राजेंद्र चतुर्थ। तो ये तो चोल राजवंश का है। चोल वंश का जो पहला हमने शासक बताया है विजयालय, इसने अठारह आठ सौ छियालीस से आठ सौ इकहत्तर ईस्वी तक शासन किया। आदित्य प्रथम ने आठ सौ इकहत्तर से नौ सौ सात ईस्वी तक शासन किया। आदित्य प्रथम के बाद में परांतक प्रथम जो थे, इन्होंने 907 से नौ सौ तिरपन ईस्वी तक शासन किया। फिर परांतक प्रथम की तीन संतानें हुई। राजादित्य प्रथम, जिन्होंने नौ सौ सैंतालीस से नौ सौ उनचास ईस्वी तक शासन किया। गंडरादित्य, जिन्होंने नौ सौ उनचास से नौ सौ सत्तावन ईस्वी तक शासन किया। और आरिंजय, जिन्होंने नौ सौ छप्पन से नौ सौ सत्तावन तक शासन किया। तो गंडरादित्य का एक एक लड़का हुआ मधुरांतक उत्तम, उस वो राजा नहीं बना। जो आरिंज, आरिंजय का पुत्र हुआ परांतक द्वितीय, उसकी दो संतानें हुई, आदित्य द्वितीय या कारिकाल द्वितीय, जिसने नौ सौ छप्पन से नौ सौ उनहत्तर ईस्वी तक शासन किया, और दूसरा जो पुत्र हुआ राम राज राम प्रथम, वो नौ सौ पचासी से एक हजार सोलह ईस्वी तक उसने शासन किया। फिर राजराम प्रथम की भी दो संतानें हुई, राजेंद्र प्रथम जिन्होंने एक हज़ार बारह से एक हज़ार चौवालीस ईस्वी तक शासन किया, और दूसरा जो संतान था वो पुत्री थी कुंदरब्बा। कुंदरब्बा पुत्री जो पूर्वी चालुक्य राजा विमलादित्य से इसका विवाह हुआ। तो पुत्री कुंदरब्बा और राजा विमलादित्य जो पूर्वी चालुक्य थे उनसे चार संतानें हुई। एक पुत्री पहले हुई अमंग देवी, पूर्वी चालुक्य राज राज्य प्रथम से जिसका विवाह हुआ। दूसरा राजधिराज प्रथम हुए पुत्र जो 1018 से 1044 ईस्वी तक युवराज बने रहे, और राजा फिर एक हज़ार चौवालीस से एक हज़ार तिरसठ ईस्वी तक हुए। तीसरा पुत्र राजेंद्र देव द्वितीय जो एक हज़ार बावन से एक हज़ार चौंसठ ईस्वी तक शासन किया, और वीर राजेंद्र ने एक हज़ार तिरसठ से एक हज़ार उनहत्तर ईस्वी तक शासन किया। तो ये तो चार संतानें हुई पुत्री कुंदरब्या और चालुक्य राजा विमलादित्य से, विमलादित्य की। अब जो राजेंद्र देवी द्वितीय है उसकी दो संतानें हुई, एक राजमहेंद्र और दूसरी पुत्री हुई मधुरांतकी, जो पूर्वी चालुक्य राजेंद्र तृतीय कुलोतुंग प्रथम से विवाहित थी, है ना। तो इन लोगों का फिर आगे इनका शासन नहीं हुआ, लेकिन जो पुत्र, चार पुत्र हुए थे, चार संतानें थी राज रा, उसकी पुत्री कुंदरब्या और विमलादित्य की, तो उसके जो पुत्र हुए, पहला पुत्र हुआ राजेंद्र तृतीय कुलोतुंग चाले प्रथम, जिसने एक हज़ार सत्तर से ग्यारह सौ बाईस ईस्वी तक शासन किया। और फिर उसकी चार संतानें हुई, राज राज वेंगी का राज प्रतिनिधि जो वो भी मोहम्मद चोल वेंगी, मोहम्मद चोल जो वेंगी का राज प्रतिनिधि बना, और वीर चोल जो वेंगी का राज प्रतिनिधि बना। और चौथी संतान हुई विक्रम चोल, जिसने एक ग्यारह सौ अठारह से ग्यारह सौ पैंतीस ईस्वी तक शासन किया। तो ये तो, और फिर इधर जो चौथा पुत्र था वीर राजेंद्र, पुत्री कुंदरब्या का जो चौथी संतान थी वीर राजेंद्र, इसकी भी दो संतानें हुई, अधिराजेंद्र जिसने एक हज़ार सड़सठ ईस्वी से एक हज़ार सत्तर ईस्वी तक शासन किया, और एक पुत्री हुई कल्याण के विक्रमादित्य सठ से ब्याही गई। तो ये है। अब जो अमंग अमंग देवी का पुत्र राजेंद्र तृतीय था, उसकी जो चार संतानें हुई थी और लास्ट वाली संतान विक्रम चोल थी, उसका जो पुत्र हुआ कुलोतुंग चोल द्वितीय, उसने 1133 से 1150 तक शासन किया। और कुलोतुंग चोल द्वितीय के बाद में राजराज द्वितीय ने शासन किया एक हजार ग्यारह सौ छियालीस से ग्यारह सौ छिहत्तर ईस्वी तक। राजराज द्वितीय के बाद में चचेरा भाई राजधिराज द्वितीय शासन पर बैठा ग्यारह सौ तिरसठ से ग्यारह सौ इकहत्तर ईस्वी तक। उसके बाद उत्तराधिकारी हुआ कुलो कुलोतुंग तृतीय, कुलोंगतुंग तृतीय जो ग्यारह सौ अठहत्तर से बारह सौ अठारह ईस्वी तक। और लास्ट में चतुर्थ राजेंद्र चतुर्थ जो बारह सौ अठारह से बारह सौ छियालीस ईस्वी तथा फिर बारह सौ छियालीस से बारह सौ उन्यासी ईस्वी। तो ये तो चोल वंश राजवंश का एक सारणी हुआ। अब डिटेल में देखते हैं। चोलों का सर्वप्रथम वर्णन अशोक के तेरहवें शिलालेख में मिलता है। अशोक के तेरहवें शिलालेख में। प्रारंभिक चोलों की राजधानी तंजौर थी। परवर्ती चोल वंश का संस्थापक विजयालय 850 ईस्वी में। परवर्ती चोल वंश का संस्थापक विजयालय 800 जिसने छियालीस से 871 तक शासन किया। विजयालय ने नरकेसरी की उपाधि धारण की। विजयालय ने नरकेसरी की उपाधि धारण की। विजयालय चोल ने विजयालय चोल ने तंजौर में दुर्गा देवी का मंदिर तथा नत्तामलाई में विजय चोलेश्वर मंदिर बनवाए। तंजौर में तंजौर में दुर्गा देवी का मंदिर तथा नत्तामलाई में विजय चोलेश्वर मंदिर बनवाए। अब परांतक प्रथम ने परांतक प्रथम ने पांड्य शासक राज सिंह को हराकर मदुरै कोंड की उपाधि धारण की। परांतक प्रथम जो थे, जो विजयालय और आदित्य विजयालय, फिर आदित्य प्रथम अठारह सौ इकहत्तर से 907, फिर तीसरा जो शासक था परांतक प्रथम, तो इसने जो है पांड्य शासक राज सिंह को हराकर मदुरै कोंड की उपाधि धारण की। परांतक प्रथम को तक्कोलम के युद्ध में राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय ने हरा दिया। चोल शासकों की प्रशासनिक इकाई देख लीजिएगा, जैसे मंडलम ये प्रांत कहलाते थे, मंडलम प्रांत, कोटम जो है ये कमिश्नरी कहलाते थे, नाड जो है ये जिला कहलाता था, और कुरटम जो है ग्रामों का संघ कहलाता था, है ना। कुरटम जो है ग्रामों का संघ, नाड जो है जिला, और कोटम जो है कमिश्नरी, और मंडलम जो है प्रांत। राजराज प्रथम का वास्तविक नाम, मतलब जो परांतक प्रथम के बाद में राजा बना राज राज, तो इसका तीन उसके बाद बने, तो राजराज प्रथम की, राजराज प्रथम का वास्तविक नाम अरमोली वर्मन था। राजराम प्रथम जो नौ सौ पचासी से एक हज़ार सोलह ईस्वी तक इसने शासन किया, परांतक द्वितीय के ये पुत्र थे, आदित्य द्वितीय इनका भाई था। तो इन्होंने क्या किया, राजराज प्रथम ने कांडलूर शैले कलमरूत तथा शिवपाद शेखर की उपाधि धारण की।
राजराज प्रथम ने श्रीलंका के महेंद्र पंचम को हराया। राजराज ने उत्तरी श्रीलंका में चोल साम्राज्य का एक नया प्रांत बनाया तथा इसका नाम मुंडिचोल मंडलम रखा। मुंडिचोल मंडलम। राजराज ने अनुराधापुर के स्थान पर पोलोनारूव की राजधानी बनाई। राजराज ने अनुराधापुर के स्थान पर पोलोनारूव के को राजधानी बनाई। अनुराधापुर के स्थान पर पोलोनारूव के को राजधानी बनाया। पोलो पोलोनरू को राजधानी बनाया तथा इसका नाम जगन्नाथ मंगलम रखा। चोलों की नौसेना सर्वाधिक मजबूत थी। अपने राज्य की समस्त भूमि की माप राजराज प्रथम ने करवाई। तंजौर के राज राजेश्वर मंदिर का निर्माण भी राजराज प्रथम ने करवाया। बड़ा प्रतापी राजा हुआ। राजराज प्रथम ने श्री विजय के शैलेंद्र शासक श्रीमार विजयोतुंग वर्मन को नागपट्टनम में एक बौद्ध मठ बनवाने की अनुमति दी। राजराज प्रथम ने श्री विजय के शैलेंद्र शासक श्रीमार विजयोतुंग वर्मन को नागपट्टनम में एक बौद्ध मठ बनाने की अनुमति दी। श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम को राजेंद्र प्रथम, मतलब जब उसके बाद राजराम प्रथम का जो पहला पुत्र था राजेंद्र प्रथम, जिसने 1012 से 1044 ईस्वी तक शासन किया, तो उसने श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम को राजेंद्र प्रथम ने बंदी बनाकर लाया। श्रीलंका में बौद्ध विहारों को राजेंद्र प्रथम ने नुकसान पहुंचाया। गंगा घाटी की विजय के उपलक्ष्य में राजेंद्र प्रथम ने गंगई कोंड चोल की उपाधि धारण की। गंगई कोंड चोल की उपाधि धारण की। राजेंद्र प्रथम ने अपनी नई राजधानी गंगई कोंड चोलपुरम बनाई। दक्षिण पूर्व एशिया, जिसे मलय प्रायद्वीप या जावा, सुमात्रा, ये जो दक्षिणी पूर्व एशिया है, की विजय राजेंद्र प्रथम ने की। दक्षिणी पूर्व एशिया की विजय राजेंद्र प्रथम ने की, जिनमें मलय प्रायद्वीप, जावा और सुमात्रा आते हैं। राजेंद्र प्रथम के समय श्री विजय साम्राज्य का शासक संग्राम विजयोतुंग वर्मन था। विजयोतुंग वर्मन था। अंडमान निकोबार, अराकान तथा पेगू को राजेंद्र प्रथम ने विजित किया। अंडमान निकोबार, अराकान तथा पेगू को राजेंद्र प्रथम ने विजित किया। चोल साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में ही हुआ। राजेंद्र प्रथम ने 1016 और 1033 ईस्वी राज राजदूत मंडल चीन भेजे। 1016, 1016 को और 1033 ईस्वी में राजदूत मंडल चीन भेजे। राजेंद्र प्रथम ने बंगाल विजय के उपरांत 16 मील लंबा चोल गंगम नामक तालाब का निर्माण कराया। बंगाल विजय के उपरांत 16 मील लंबा चोल गंगम नामक तालाब का निर्माण कराया। अच्छा, श्रीलंका के जो शासक महेंद्र पंचम थे, तो श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम से इंद्र का निर्मल हार राज प्रथम ने छीना। जो निर्मल हार था महेंद्र पंचम के पास श्रीलंका के शासक, उसको राजेंद्र प्रथम ने छीना। अब राजेंद्र प्रथम के बाद में इसके जो चार संतानें हुई, पुत्री अमंग देवी और राजधिराज प्रथम और राजेंद्र देव द्वितीय और वीर राजेंद्र। तो उसमें राजधिराज प्रथम को देखिएगा, जिसने 1018 से 1044 तक युवराज और 1044 से एक तक राजा। तो राजधिराज प्रथम ने कल्याणी विजय के बाद विजय राजेंद्र की उपाधि धारण की। विजय राजेंद्र। एतगिर में विजय स्तंभ राजधिराज प्रथम ने बनवाया। एतगिर में विजय स्तंभ राजधिराज प्रथम ने बनवाया। विजय कुंड की उपाधि राजधिराज प्रथम ने धारण की। राजेंद्र द्वितीय ने सोमेश्वर को पराजित कर, मतलब राजधिराज प्रथम का जो भाई था राजेंद्र देव द्वितीय, जो राजेंद्र प्रथम का ही संतान था, ए पुत्र, पुत्र था राजेंद्र देव द्वितीय। ये मतलब पुत्री कुंदरंबा और पूर्वी चालुक्य राज मिलादित्य से विवाह जो हुआ था, राजराज प्रथम का जो पुत्र दो थे, राज राजेंद्र प्रथम और उनकी बहन जो पुत्री कुंदरव्या थी, तो उसमें हम अभी बता गए हैं कि उनके चार पुत्र थे। नहीं, चार पुत्र, चार संतानें ये राजेंद्र प्रथम की ही थी। तो उसमें जो तीसरा पुत्र, तीसरी जो संतान थी और दूसरा पुत्र राजेंद्र देव द्वितीय ने सोमेश्वर को पराजित कर अपना विजय स्तंभ कोल्हापुर में स्थापित किया। कहाँ? कोल्हापुर में स्थापित किया। अगला पॉइंट, वीर राजेंद्र। वीर राजेंद्र मतलब राजेंद्र देव द्वितीय के बाद में जो शासक बना वीर राजेंद्र, राजेंद्र प्रथम का पुत्र, इसने शासन किया एक हजार तिरसठ से एक हजार उनहत्तर तक। तो वीर राजेंद्र ने चालुक्यों को हराकर तुंगभद्रा नदी के तट पर विजय स्तंभ स्थापित किया। एक हजार अड़सठ ईस्वी में सोमेश्वर प्रथम ने, अब वीर राजेंद्र का जो पुत्र था अधिराजेंद्र और पुत्री कल्याणी, तो उसके भी चार जो पुत्र हुए, एक पुत्र हुआ सोमेश्वर प्रथम। तो सोमेश्वर प्रथम ने बारह सौदागरों का दूत मंडल एक हजार सतहत्तर ईस्वी में चीन भेजा। सॉरी, ये गलत हो गया। सोमेश्वर प्रथम ने तुंगभद्रा नदी में डूबकर आत्महत्या कर ली थी एक हजार अड़सठ ईस्वी में। ये पॉइंट है। एक हजार अड़सठ में सोमेश्वर प्रथम ने तुंगभद्रा में डूबकर आत्महत्या कर ली। नेक्स्ट पॉइंट है, कुलोतुंग प्रथम ने बहत्तर सौदागरों का दूत मंडल एक हजार सतहत्तर ईस्वी में चीन भेजा। तभी तो कहें कुलोतुंग प्रथम ने बहत्तर सौदागरों सौदागरों का दूत मंडल एक हजार सतहत्तर ईस्वी में चीन भेजा। कलिंग के विद्रोह को कुलोतुंग ने दबाया। कलिंग का जो विद्रोह था उसे कुलोतुंग ने दबाया। कुलोतुंग प्रथम को अन्य सुंडगम तरवित यानी करों को हटाने वाला, सुंगडम तरवित सुंग, सुंगगम तरवित का अर्थ होता है करों को हटाने वाला के नाम से जाना जाता है। चिदम्बरम के मंदिर तथा श्री रंगम की समाधि कुलोतुंग प्रथम ने बनवाई। चिदम्बरम के मंदिर तथा श्री रंगम की समाधि कुलोतुंग प्रथम ने बनवाई। जय गोदान जय गोदान, जय गो, गोंदार कुलोतुंग प्रथम का राजकवि था। जय गोदार जो है कुलोतुंग प्रथम का राजकवि था। कलिंग तू पर्णि कलिंग तू पर्णि की रचना जय गोंदार ने की थी। कलिंग तू पर्णि की रचना जय गोंदार ने की थी। कंबन द्वारा तमिल रामायण की रचना कुलोतुंग द्वितीय के शासनकाल में की गई। कंबन जो थे, उन्होंने तमिल रामायण की रचना कुलोतुंग द्वितीय के शासनकाल में की थी। आदित्य प्रथम ने कुन्नूर का बाल सुब्रह्मण्यम मंदिर तथा कुंभकोणम का नागेश्वर मंदिर बनवाए। आदित्य प्रथम ने कुन्नूर का बाल सुब्रह्मण्यम मंदिर तथा कुंभकोणम का नागेश्वर मंदिर बनवाए। दारासुरम के एरावतेश्वर मंदिर का निर्माण राजराज द्वितीय ने करवाया। दारासुरम के एरावतेश्वर मंदिर का निर्माण राजराज द्वितीय ने करवाया। विक्रम चोल की उपाधि त्याग समुद्र थी। विक्रम चोल की उपाधि त्याग समुद्र थी। चोल वंश का अंतिम शासक राजेंद्र तृतीय था। चोल वंश का अंतिम शासक राजेंद्र तृतीय था। चोल साम्राज्य का अंत बारह सौ उन्यासी ईस्वी में पांड्य नरेश कुलशेखर ने किया। बारह सौ उन्यासी ईस्वी में पांड्य नरेश कुलशेखर ने किया। सदैव राजा के पास रहने वाले उच्च अधिकारियों को उड़न कुट्टम कहा जाता था। उड़न कुट्टम कहा जाता था। विशाल चोल साम्राज्य छह प्रांतों में विभाजित था। समितियों को वारियम कहा जाता था। समितियों को वारियम कहा जाता था। मणिग्रामम तथा वलिंजियर व्यापारिक संगठन थे। मणिग्रामम तथा वालिंजियर व्यापारिक संगठन थे। राजद्रोह को भयंकर अपराध माना जाता था। सम्राट की रक्षा के लिए प्राण न्यौछावर करने वाले सैनिकों को वलयकारार कहते थे। वलयकारर कहा जाता था। वलय वलयक वलयकारर कहा जाता था। शैव धर्म सर्वाधिक लोकप्रिय था चोल वंश में। शैव धर्म के भक्ति गीत नंबी अंडार नबी ने लिखे थे। शैव धर्म के भक्ति गीत नंबी अंडार नभि ने लिखे थे। राजेंद्र चोल के गुरु ईशान शिव एवं सर्व शिव थे। राजेंद्र चोल के गुरु ईशान शिव एवं सर्व शिव थे। विशिष्टाद्वैत के प्रवर्तक रामानुजाचार्य राजेंद्र प्रथम के समकालीन थे। विशिष्टाद्वैत के प्रवर्तक रामानुजाचार्य राजेंद्र प्रथम के समकालीन थे। राजराज प्रथम की बहन कुंदवे ने एक ही स्थान पर शैव, वैष्णव तथा जैन मंदिरों का निर्माण कराया। राजराज प्रथम की बहन जो थी कौन थी? कुंद्रव्या, जो पूर्वी चालुक्य राजा विमलादित्य से ब्याह हुआ था। और ये संतानें दो थी, राजा, राजराज प्रथम की जो पुत्री थी। तो राजराज प्रथम की बहन कुंद्रव्य ने एक ही स्थान पर शैव, वैष्णव और जैन मंदिरों का निर्माण कराया। चोल काल में वैष्णव लेखकों ने अपने ग्रंथ संस्कृत में लिखे। अमृत सागर तथा बुद्ध मित्र जैसे जैन एवं बौद्ध भिक्षुओं को चोल शासकों ने संरक्षण दिया। अमृत सागर तथा बुद्ध मित्र जैन एवं बौद्ध ये भिक्षु हैं। अगला है कोरंगनाथ मंदिर परांतक प्रथम ने बनवाया। कोरंगनाथ मंदिर परांतक प्रथम ने बनवाया। चोल काल में मंदिरों के प्रवेश द्वार गोपुरम कहलाते थे। मंदिरों के प्रवेश द्वार गोपुरम कहलाते थे। चोल शासक समुद्री शक्ति के लिए विख्यात थे। चोल काल की प्रमुख भाषा संस्कृत एवं तमिल थी। लिंगायत संप्रदाय की स्थापना वासव ने की। लिंगायत संप्रदाय की स्थापना बासव ने की। नयनार संत, नयनार जो थे वो संत जो थे वो शिव के उपासक थे। नयनार संत शिव के उपासक थे। अलवार संत विष्णु के उपासक थे। अलवार जो संत थे वो विष्णु के और नयनार संत शिव के उपासक थे। अन्न का मान, अन्न का मान जो है एक कलम, अन्न का मान एक कलम यानी तीन मन था। अन्न का जो मान था वो एक कलम यानी तीन मन था। सोने के सिक्कों को कासु कहा जाता था। कासु, कासु। बेली जो होती थी वो भूमि माप की इकाई होती थी। बेली, B B E L I, बेली जो होती थी भूमि माप की इकाई होती थी। राजस्व विभाग का प्रमुख अधिकारी वरित पोत राक्य कहलाता था। वरित पोत राक्य कहलाता था। वरित पोत राक्य कहलाता था। सेना के छावनियों को कटगम कहा जाता था। सेना की छावनियों को कटगम कहा जाता था। सेना की टुकड़ियों के प्रमुख को नायक तथा सेना अध्यक्ष या प्रधान सेनापति को महादंड नायक या सेनापति कहा जाता था। सेना की टुकड़ियों के प्रमुख को नायक और सेना अध्यक्ष या प्रधान सेनापति को महादंड नायक। सेना के मुख्य अंग धनुर्धर को विलिगल, सेना के मुख्य अंग धनुर्धर को विलिगल, गजारोही को कुजिरमल्लर और घुड़सवार को कुडी रैच वेगर, घुड़सवार को कुडी रैच वेगर तथा पैदल सेना को बडपेई कैकोलर कहा जाता था। सेना के जो मुख्य अंग थे, धनुर्धर को क्या कहा जाता था? विलिगल। जो गजरोही था उसे कहा जाता था कुजिर मल्लर, कुजिर मल्लर। घुड़सवार को कुडी रैचेवगर तथा पैदल सेना को बडपेई कैकोलर कहा जाता था। अगला है चोल अभिलेखों में उल्लिखित करों के नाम। तो आयम जो था, ये कर जो था आयम, ये राजस्व से संबंधित था आयम।
दूसरा जो कर था कडिमय, कडिमय जो कर था ये लगान से संबंधित था। किससे? लगान से संबंधित था। मर मंजाडी, मर मंजाडी जो कर था ये वृक्ष कर था, वृक्ष कड था। और किडा किडा किडाकासु, किडाकासु जो है नर पशु पर लगाने वाला कर था किडाकासु। आयम राजस्व, कडिमय, लागान, मरमजांडी, वृक्ष कर, किडाकासु नर पशु पर लगाने वाला कर। अगला है पाडिकावल। तो पाडिकावल जो कर था गांव की रक्षा के लिए लिया जाने वाला कर पाडिकावल। द्वार कर ये वाल लितमम है, वाल लितमम जो है ये द्वार कर है। भवन कर, भवन कर को क्या कहते हैं? मने इरे, मने इरे भवन कर। अच्छा, दुकानों पर लगने वाला कर कडे इरे कहता था। मने इरे भवन कर, कडे इरे दुकानों पर लगने वाला कर। आजीविकों पर लगने वाला कर आजीव, आजीवक वास कहलाता था। आजीव आजीवक आजीकुवासु वकासु, आजीकुवाकासु ये आजीविकों पर लगने वाला कर आजीकुवाकासु। तेलियों से लिया जाने वाला कर पेवर था, तेलियों से लिया जाने वाला कर पेवर था। मगन मगनमय मगनमय कुम्हार लुहार सुनार आदि से लिया जाने वाला कर मगनमय था। तो ये तो थे कर। चोल शासकों द्वारा निर्मित कराए गए मंदिर देख लीजिएगा। विजयालय जो प्रथम शासक था इसने चोलेश्वर मंदिर का निर्माण नर्तामलाई में कराया। कहाँ? नर्तामलाई में। आदित्य प्रथम जो राजा था इसने नागेश्वर मंदिर का निर्माण कुंभकोणम में कराया। कहाँ? कुंभकोणम। एक इसने और मंदिर बनवाया है बाल सुब्रणायम मंदिर। बाल सुब्रणायम मंदिर कन्नूर में बनवाया। कहाँ? कन्नूर में। एक और मंदिर बनवाया है सुंदेश्वर मंदिर, ये तिरुक्कु तिरुक तिरुक्कुटले तिरुक्कुटले स्थान में बनवाया। अब अगला राजा परांतक प्रथम। परांतक प्रथम ने कोरंगनाथ मंदिर श्रीनिवासन लूर में बनवाया, श्रीनिवासन लूर में बनवाया कोरंग मंदिर परांतक प्रथम। राजराज प्रथम ने एक मंदिर बनवाया है राजराजेश्वर मंदिर, ये तंजौर में बनवाया है। राजराज प्रथम के द्वारा बनवाया गया मंदिर राजे राजराजेश्वर मंदिर तंजौर में है। एक मंदिर और बनवाया है राजराज प्रथम ने वीरुवालेश्वरम मंदिर। वीरुवालेश्वरम मंदिर तन्नवेली में है, वीरुवालेश्वरम मंदिर तन्नवेली में है। अच्छा, एरावेतेश्वर मंदिर, एरावतेश्वर मंदिर राजराज द्वितीय ने बनवाया है दारासुरम में। कहाँ? दारासुरम में। राजराज द्वितीय ने बनवाया है मंदिर दारासुरम में एरेवत एरावेतेश्वर मंदिर। अच्छा, कंपहरेश्वर मंदिर, कंपहरेश्वर मंदिर, कंपरेश्वर मंदिर कुलोतुंग तृतीय ने बनवाया त्रिभुवन में।
एक बार फिर देख लेते हैं। विजयालय ने चोलेश्वर मंदिर नर्तामलाई में, आदित्य प्रथम ने नागेश्वर मंदिर बनाया है कुंभकोणम में, बाल सुब्रमण्यम मंदिर कन्नूर में, सुंदरेश्वर मंदिर तिरुकट्टले में, और फिर परांतक प्रथम ने बनाया है कोरंगनाथ मंदिर कोरंगनाथ मंदिर श्रीनिवासनलूर में। राजराज प्रथम ने दो मंदिर बनवाए हैं, राजराजेश्वर मंदिर तंजौर में और तिरुवालेश्वरम मंदिर तन्नवेली में। एरावतेश्वर मंदिर जो है ये राजराज द्वितीय ने दारासुरम में बनवाया है, कंपहरेश्वर मंदिर कुलोतुंग तृतीय ने त्रिभुवन में बनवाया है। अच्छा है प्रमुख चोल शासकों की उपाधियां। प्रमुख चोल जो हैं इनकी उपाधियां जैसे परांतक प्रथम की उपाधियां हैं मदुरै कोंड। कौन उपाधि है? मदुरै कोंड। राजराज प्रथम की जो उपाधि है वो राजकेसरी है, अरुमोल की उपाधि है, मोमांड चोल देव उपाधि है, चोल मरतंड उपाधि है, जयकोंड उपाधि है, कंडलूर है उपाधि, शैले कलमरूत, इतनी उपाधियां हैं राजराज प्रथम की उपाधियां। राजकेसरी, अरुमोल, मोमान मोमाड चोल देव, चोल मरतंड, जयगोंड, कांडलूर, शैले कलमरूत, ये उपाधियां किसकी हैं? ये हैं राजराज प्रथम की। राजेंद्र प्रथम की उपाधियां हैं गंगई कोंड चोल, मुंडीगुंड चोल, कदारन कदारन गोंड, पंडित चोल। ये कौन है? राजेंद्र प्रथम की। गंगई कोंड चोल, मुंडीगुंड चोल, कंद्रान कोंड गोंड, पंडित चोल। और कुलोतुंग प्रथम की उपाधियां हैं शुंगम तरवित चोल और कटय कोंड चोलम, और तीसरी है मलय नडु, और चौथी है कोंड चोलन। तो चार उपाधियां हैं, सुंग तरवित चोल, कटय कोंड चोलन, मलयंडु कोंड चोलन। तो ये है प्रमुख चोल शासकों की उपाधियां। तो इतना ही रखिए, वीडियो बड़ा हो जाएगा। अब क्वेश्चन देख लेते हैं। और ये जो शेष रह गए हैं मदुरै के पांड्य, देवगिरी के यादव और द्वार समुद्र के होयसल वंश और कदम्ब राजवंश और गंग वंश, इनके बारे में नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। तो बयालीसवां क्वेश्चन है, इकतालीसवां हो चुका था। ममल्लपुरम के मंडप मंदिरों एवं रथ मंदिरों सप्त पैगोडा को निर्माण किसने करवाया? ममल्लपुरम के मंडप मंदिरों एवं रथ मंदिरों जिन्हें सप्त पगोडा कहते हैं, तो इनका निर्माण नरसिंह वर्मन प्रथम यानी मामल्ल ने करवाया। मामल्ल। किस मंदिर को राजसिंहेश्वर या राजसिद्धेश्वर मंदिर भी कहा जाता है? तो कांची का कैलाश मंदिर राजसिंहेश्वर या राजसिद्धेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। राजेंद्र चोल चोल द्वारा किए गए बंगाल अभियान के समय बंगाल का शासक कौन था? राजेंद्र चोल के द्वारा। राजेंद्र चोल, इनका शासनकाल जो था राजेंद्र चोल का ग्यारह सौ बारह से ग्यारह सौ एक हज़ार बारह से एक हज़ार चौवालीस तक। तो पं बंगाल अभियान के समय बंगाल का जो शासक था वो महिपाल प्रथम था। पैंतालीसवां क्वेश्चन, आठवीं सदी के प्रारंभ में निम्नलिखित में से किसने जोरोएस्ट्रियानो यानी पारसियों, जोरोएस्ट्रियानो पारसियों को शरण दी जो पर्सिया यानी ईरान से समुद्र द्वारा फरार होकर तटीय रास्ते से पश्चिमी भारत पहुंचे थे? तो आठवीं सदी के प्रारंभ में निम्नलिखित में से किसने जोरोएस्ट्रियनो पारसियों को शरण दी जो पर्सिया यानी ईरान से समुद्र द्वारा फरार होकर तटीय रास्ते से पश्चिमी भारत पहुंचे थे? राष्ट्रकूटों ने शरण दी। किसने? राष्ट्रकूटों ने पारसियों यानी जोरेस्ट्रियों को शरण दी जो पारसिया यानी ईरान से समुद्र द्वारा फरार होकर तटीय रास्ते से पश्चिमी भारत पहुंचे थे। तो शरण उनको किसने दी? पारसियों को राष्ट्रकूटों ने। अच्छा, वेंगी के चालुक्य राज का चोल साम्राज्य में विलय किसने किया? जो वेंगी के चालुक्य थे उस राज को चोल साम्राज्य में मिलाया था राजेंद्र तृतीय ने, जिसको कुलोंग तुंग चोल प्रथम कहते हैं, जिसे कुलोंग तुंग चोल प्रथम कहते हैं, कुलोंग तुंग चोल प्रथम कहते हैं राजेंद्र तृतीय एक हजार सत्तर से ग्यारह सौ बाईस ईस्वी तक जिसने शासन किया। अगला है चालुक्य विक्रम संवत। चालुक्य विक्रम संवत जो है ये प्रचलन जो है विक्रमादित्य षष्ठम ने किया था, विक्रमादित्य षष्ठम ने किया था। ये चालुक्य विक्रम संवत विक्रमादित्य षष्ठम ने किया था। अगला है विक्रमांक चरित का रचयिता विल्लड़ एवं मितछरा के रचयिता विज्ञानेश्वर के संरक्षक शासक थे विक्रमादित्य षष्ठम, यही जिन्होंने चालुक्य विक्रम संवत का प्रचलन किया था। उनचासवां क्वेश्चन है मितछरा की विषय वस्तु है, तो मितछरा की विषय वस्तु है हिंदू पारिवारिक विधि संहिता। मितछरा की विषय वस्तु है हिंदू पारिवारिक विधि संहिता। पचासवां क्वेश्चन है पल्लवों की राजभाषा थी, तो पल्लवों की राजभाषा संस्कृत थी, पल्लवों की राजभाषा संस्कृत थी। अगला है गोपुरम, जी गोपुरम कहते थे मुख्य द्वार को, तो गोपुरम के प्रारंभिक निर्माण का स्वरूप सर्वप्रथम किस मंदिर में मिलता है? तो गोपुरम के प्रारंभिक निर्माण का स्वरूप सर्वप्रथम कांची का कैलाश मंदिर इसमें मिलता है। बारहवीं सदी के राष्ट्रकूट वंश के पांच शिलालेख किस राज्य में मिले हैं? बारहवीं सदी के राष्ट्रकूट वंश के पांच शिलालेख कर्नाटक में मिले हैं। बारहवीं सदी के राष्ट्रकूट वंश के पांच शिलालेख कर्नाटक में मिले हैं। तिरपनवां क्वेश्चन, किन राजवंशों में से किसके शासक अपने शासनकाल में ही अपना उत्तराधिकारी घोषित कर देते थे? तो चोल वंश के जो राजवंश थे, चोल राजवंश में जो शासक होते थे वो अपना उत्तराधिकारी पहले ही घोषित कर देते थे अपने शासनकाल में ही। चौवन क्वेश्चन, दक्षिणी भारत का तक्कोलम का युद्ध, तक्कोलम का युद्ध हुआ किनके बीच? चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य। तक्कोलम का युद्ध चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य, राष्ट्रकूटों के मध्य हुआ तक्कोलम का युद्ध। अगला है, एलोरा गुफाओं का निर्माण कराया राष्ट्रकूटों ने। द्रविड़ शैली के मंदिरों में गोपुरम से तात्पर्य है। तो द्रविड़ शैली के मंदिरों में गोपुरम से तात्पर्य है तोरण के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिला भवन से। तोरण के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिला भवन से। सत्तावना क्वेश्चन है, एलोरा में गुफाओं व शैलकृत मंदिरों का संबंध है केवल। एलोरा में गुफाओं व शैलकृत मंदिरों का संबंध तीनों से है, हिंदुओं, बौद्धों एवं जैनों तीनों से है। अट्ठावना क्वेश्चन है, चोल प्रशासन की विशेषता क्या थी? तो चोल प्रशासन की विशेषता ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता जो है ये विशेषता थी। बाकी ना तो ये विशेषता थी साम्राज्य का मंडल में विभाजन, राज्यों, राज्य में मंत्रियों का समस्त अधिकार, और ना ये विशेषता थी कर संग्रह प्रणाली का सस्ता एवं उचित होना। सबसे बढ़िया विशेषता थी ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता, स्वतंत्र थे ग्राम प्रशासन। उनसठवां क्वेश्चन है, चोलों का राज्य किस क्षेत्र में फैला हुआ था? तो चोलों का राज्य कोरोमंडल तट दक्कन के कुछ भाग में फैला हुआ था। कोरोमंडल तट व दक्कन के कुछ भाग में फैला हुआ था चोलों का राज्य। साठवां और आज का अंतिम क्वेश्चन, क्योंकि चालीस हमने कहे थे लेकिन चालीस नहीं होंगे क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाएगा। साठवां क्वेश्चन है, चोल शासकों के समय में बनी हुई प्रतिमाओं में सबसे अधिक विख्यात कौन है? तो सबसे अधिक विख्यात जो है, जो चोल शासकों के समय में बनी हुई प्रतिमा है उसमें सबसे विख्यात है नटराज शिव की कांस्य प्रतिमाएं। नटराज शिव की कांस्य प्रतिमाएं। तो, तो ये साठ क्वेश्चन हुआ और चोल वंश हो गया। नेक्स्ट पार्ट में थोड़ा रह गया है, जो शेष क्वेश्चन रह गए हैं वो भी हो जाएंगे और थोड़ा जो रह गया है वो भी हो जाएंगे। Thanks for watching.